अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ अच्छे से होंगे। तो सऊदी अरब के टीजीए ने, यानी सऊदी अरब के transport general authority ने एक अनाउंसमेंट किया है कि कोई भी पैसेंजर बिना लाइसेंस वाले गाड़ियों में सफ़र ना करे, यानी कि एक जगह से दूसरी जगह ना जाए। खास करके जो जो सऊदी अरब का जिद्दा एयरपोर्ट है, और इस पर ज़्यादा अभियान चलाया जा रहा है कि यहाँ पर जो लोग भी बहुत सारे ऐसे रहते हैं जिनके पास खुद की गाड़ियाँ रहती हैं, प्राइवेट गाड़ियाँ रहती हैं, तो वो लोग क्या करते हैं कि पैसेंजर्स को उठाकर एक जगह से लेकर के दूसरी जगह लेकर जाते हैं। जैसे अपने यहाँ होता है कि बहुत सारे प्राइवेट गाड़ियाँ जिनके पास अपनी खुद की गाड़ियाँ हैं, जो जो ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी से अटैच नहीं है, तो उनके पास लाइसेंस नहीं है, तो वो लोग भी भाड़ा वगैरह मारते हैं। हालांकि ये कोई बहुत बड़ा जुर्म नहीं है कि आपको फांसी दे दिया जाएगा या आपको बहुत बड़ी सज़ा हो जाएगी, पर यहाँ सऊदी अरब में ये गैर कानूनी है। अगर आपके पास लाइसेंस नहीं है कि आप कोई भी पैसेंजर को आप पिकअप या ड्रॉप करें, तो आपके ऊपर भारी जुर्माना यहाँ पर लगाया जा सकता है। यहाँ तक कि कुछ साल के लिए जेल में भी आपको जाना पड़ सकता है। तो सऊदी अरब के ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी ने ये अनाउंसमेंट किया है कि अगर कोई भी शख्स अपनी गाड़ी से और उसके पास लाइसेंस नहीं है और वो पैसेंजर को ड्रॉप करता है या पिकअप करता है और वो पकड़ा जाता है, तो उसके ऊपर 5000 रियाल का फ़ाइन लगेगा। एक फ़ायदा भी है और एक नुकसान भी है। तो जो लोग भी जिनके पास टैक्सी है, जो ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी से अटैच है, उनके लिए कारोबार थोड़ा बढ़ जाएगा, उनका भाड़ा थोड़ा मिलेगा ज़्यादा, पैसेंजर ज़्यादा मिलेंगे, क्योंकि बहुत सारे ऐसे रहते हैं जो प्राइवेट वाले जो रहते हैं, जिनके पास जो बहुत सारे सऊदी भी ऐसे हैं या बहुत सारे जो अजनबी भाई भी हैं जिनके पास गाड़ियां हैं, जिससे सोचते हैं कि यार बैठे हैं, चलो एक दो चार भाड़ा मार लेते हैं तो थोड़ा साइड का खर्चा निकल जाएगा। अनाउंसमेंट में ये भी बताया गया है कि आप अगर एयरपोर्ट पर हो तो आप एयरपोर्ट से बस की सेवा ले सकते हैं और आपके पास या बहुत सारी गाड़ियां जो टैक्सी होती हैं उसका इस्तेमाल कर सकते हैं, या आप ऑनलाइन का जो टैक्सी होता है जैसे उबर होता है या और भी बहुत सारे एप्लीकेशन हैं, तो आप उससे भी सफ़र कर सकते हैं, उससे भी एक जगह से दूसरी जगह जा सकते हैं। जैसे अपने मुंबई वगैरह में होता है, तो वैसे यहाँ भी सोचते हैं कि चलो एक बार बैठे हैं तो थोड़ा सा दो चार भाड़ा मार लेते हैं तो थोड़ा खर्चे साइड का खर्चा निकल जाएगा। और हमारे जो हाउस ड्राइवर भाई हैं तो वो लोग भी यही सोचते हैं कि यार चलो इधर से हम गुजर रहे हैं या दो चार घंटा हम जहाँ वेटिंग कर रहे हैं, जहाँ उनको मालूम रहता है कि हम यहाँ चार पाँच घंटा वेटिंग करेंगे, तो वो ये सोचते हैं कि यार चलो थोड़ा सा एक दो चार भाड़ा मार लेते हैं तो थोड़ा सा साइड का पैसा निकल जाएगा। तो अभी जो सऊदी अरब का ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी है वो बहुत ही ज़बरदस्त अनाउंसमेंट किया है कि अगर किसी भी ऐसे शख्स का जो भाड़ा मारता है, जिनके पास गाड़ी है और वो भाड़ा वगैरह मारते हैं या भाड़ा उठाते हैं तो उनके ऊपर फाइन लग जाएगा। तो जितने भी हमारे हाउस ड्राइवर भाई हैं, ये गलती बिल्कुल ना कीजिएगा, नहीं तो आपके ऊपर 5000 रियाल का जुर्माना लग जाएगा। तो अभी क्योंकि सऊदी अरब में अभी हर फील्ड में चेकिंग इतनी तेज़ है, क्योंकि यहाँ पर पहले से ही वार्निंग कर दिया गया था कि जो लोग भी यहाँ पर इलीगल रह रहे हैं या इलीगल काम कर रहे हैं या जिनके पास इकामा नहीं है, इकामा एक्सपायर हो गया है या किसी और तरीके से यहाँ पर रह रहे हैं, हरूब लगा हुआ है, तो इन सब मामलों में अगर अभी छानबीन इतनी तेज़ है, इतनी चेकिंग तेज़ है यहाँ पर कि जहाँ पर आप देखोगे वहीं पर चेकिंग चालू है। अभी अभी मेरे साथ भी कल ही ऐसे ही घटना हुआ कि तो जैसा कि जानते ही हो कि रमज़ान का महीना चल रहा है और हम जो है 3 आदमी थे और हम रफ्तारी उफ्तारी करके सोचे कि चलो चाय पी के आते हैं, तरावी के पहले चाय पी कर चले आते हैं। तो हम लोग तीनों जन चाय पीने चले गए। तो रास्ते में ही जो है पुलिस वाले चेकिंग कर रहे थे, पुलिस वाले ने रोका गाड़ी, उसके बाद तीनों का इकामा लिया। तीनों का इकामा लेने के बाद फिर मुझसे, क्योंकि मैं ड्राइविंग कर रहा था, मुझसे पूछा गया इन दोनों का नाम बताओ। हालांकि ये मेरे दोस्त ही थे और जो उनका नाम था रियल, तो हमें मालूम था, जो इकामे पर नाम था वो हमें मालूम था, हमने उनको नाम बता दिया अच्छे से। और वो दोनों से भी पूछे हमारा नाम, तो वो लोग भी जो है मेरा नाम जानते थे तो बता दिए, तो उसने फिर छोड़ दिया। और अगर आप नहीं बताओगे तो भाई पकड़े जाओगे और इस तरीके की गलती बिल्कुल ना कीजिएगा। फिर आपके कपिल को मालूम पड़ेगा कि हमारा जो ड्राइवर है ये भाड़ा मारता है, तो हो सकता है कि वो भी कोई कार्रवाई कर दे आपके ऊपर। तो ये गलती आप बिल्कुल भी ना कीजिएगा। देखिए, जो आप सैलरी सोच कर आए थे, जिस सैलरी पर आप आए हो, वो सैलरी तो आपको मिलेगा ही ना। और ये ज़्यादा लालच के चक्कर में मत पड़िए। बहुत सारे भाई हमारे क्या करते हैं कि अगर एक जो है मारता है भाड़ा या एक कोई दूसरा काम करता है तो दूसरा ये सोचता है यार कि वो कर रहा है तो हम भी कर ले, थोड़ा साइड का खर्चा निकल जाएगा, साइड का पैसा निकल जाएगा। तो ये गलती कर देते हैं और पकड़े भी जाते हैं। तो जितने भी हमारे हाउस ड्राइवर भाई हैं सऊदी अरब में, थोड़ा सा पैसा ज़्यादा कमाने के चक्कर में आप गलती बिल्कुल ना कीजिएगा और अपना ख्याल रखिएगा। और जो लोग भी भाई सऊदी अरब में आ भी रहे हैं हाउस ड्राइवरी में, तो वो लोग भी भाई ध्यान दें कि एक दूसरे को देख करके भाड़ा वगैरह बिल्कुल भी ना मारिएगा। जो आप सैलरी पकड़ कर आ रहे हो, जो सैलरी आप वहाँ पर बात करके आ रहे हो, जो एग्रीमेंट में है वो आपको ज़रूर मिलेगा इंशाअल्लाह। तो ये एक छोटी सी जानकारी थी जो आप लोग के साथ शेयर किया मैंने, और इस video को आप लोग भी शेयर ज़रूर कीजिएगा ताकि और भाइयों लोग को भी मालूम पड़ सके जो सऊदी अरब में यहाँ रहते हैं और हाउस ड्राइवरी का काम करते हैं। खास करके हाउस ड्राइवर की बात कर रहा हूँ मैं, क्योंकि हाउस ड्राइवरी में सैलरी जानते ही हो कितना होता है। अगर एक भी ग्रामा आ जाए, एक भी अगर मुखालफा आ जाए तो बहुत भारी पड़ता है। यहाँ तक कि अगर 100-150 का पार्किंग का भी मुखालफा आ जाता है तो भी एक टाइम का खाना भूल जाता है हाउस ड्राइवर, समझ रहे हो, तो बहुत ज़्यादा तकलीफ होता है। क्योंकि 100 रियाल 150 रियाल अगर आ गया मुखालफा तो इंडिया का 2000-3000 रियाल चले जाता है और मतलब एक हाउस ड्राइवर का रोलिंग टूट जाता है, जो उसका मंथली जो हिसाब से वो अपना पैसा बचा के रखता है। तो इस वजह से इस video को रमज़ान का महीना है, सदका खैरात समझ कर इससे शेयर कीजिएगा। और जो लोग भी भाई video को देख रहे हैं channel पर, channel को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो मिलते हैं अगली video में इंशाअल्लाह। आप लोग अपना ख्याल रखिए, रमज़ान का महीना है, दुआ में याद रखिए और अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।